हेलो डियर, आज हम लोग सीखेंगे कि प्रिंट करने के क्या-क्या ऑप्शन वर्ड में अवेलेबल हैं। मैंने पहले से एक डॉक्यूमेंट प्रिपेयर, प्रिपेयर करके रखा हुआ है जिसमें कि नौ पेज हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं। प्रिंट करने के लिए आपको ऑफिस में प्रिंट पर आना है, शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस पी। तो ये प्रिंटर का dialog box है। प्रिंटर में सबसे पहले यहाँ पे दिख रहा है नेम। आपके कंप्यूटर में एक से ज़्यादा कंप्यूटर कनेक्ट हो सकते हैं, तो ये जो ड्रॉप डाउन लिस्ट है ये आपको दिखाता है कि आपके कंप्यूटर में कितने प्रिंटर अटैच हैं। For example suppose black and white printer है और कलर प्रिंटर है या कोई प्रिंटर नेटवर्क से, तो ये जो लिस्ट डिस्प्ले हो रहा है ये दिखा रहा है कि आपके कंप्यूटर में कितने प्रिंटर अटैच हैं। तो फ़िलहाल मेरे में एक्सपीएस प्रिंटर सेलेक्ट है जो कि डिफ़ॉल्ट होता है, सारे कंप्यूटर में होता है। तो ये तो हो गया प्रिंटर का नेम। उसके बाद ये जो प्रॉपर्टी है इसमें आप पेपर की सेटिंग कर सकते हैं। तरह तरह की सेटिंग्स हैं, जैसे फ़िलहाल एक्सपीएस जो है मेरा डॉक्यूमेंट, ये ऑफलाइन प्रिंटिंग, जब प्रिंटर कनेक्ट नहीं है और आपको प्रिंट लेना है तो वहाँ पे यूज होता है। तो यहाँ पे पेपर की सेटिंग दिख नहीं रही है। आपके कंप्यूटर में अगर प्रिंटर कनेक्ट होगा तो यहाँ पे पेपर की सेटिंग दिखेगी। पेपर की सेटिंग का मतलब कि कैसा आपको पेपर लेना है, लेटर है, लीगल है, ये सारी चीज़ें हैं। अगर आपको प्रिंटर यहाँ दिख नहीं रहा है, आपके कंप्यूटर में प्रिंटर इंस्टॉल है या कनेक्ट है, किसी रीज़न से नहीं दिख रहा है, तो आप इस बटन पे क्लिक करके फाइंड प्रिंटर फाइंड कर सकते हैं कि प्रिंटर कहाँ पे है। क्योंकि मेरे कंप्यूटर में कोई प्रिंटर इंस्टॉल नहीं है इसलिए ये एरर आ, आ रहा है। नेक्स्ट है ऑप्शन प्रिंट टू फाइल। ये क्या है? सपोज आप का ये जो पेज है नाइन, नाइन पेजेस का डॉक्यूमेंट, इसको आपको प्रिंट करना है और आप अभी फ़िलहाल प्रिंटर पे प्रिंट देना चाह नहीं रहे हैं, लाइक पेपर नहीं है या जो भी रीज़न हो, तो आप क्या कर सकते हैं, इसको यहाँ पे प्रिंट टू फाइल ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करके जब मैंने ओके किया तो ये मुझसे डिमांड पूछ रहा है कि इस फाइल को कहाँ पे सेव करना है। तो मैंने यहाँ पे नाम दिया, ये पहले से मैंने इसी, इसी फाइल को किया है, मैंने नाम दे दिया टेस्ट, नाम हमने दे दिया टेस्ट। तो आप देख सकते हैं डेस्कटॉप पे मैंने सेव किया था, तो यहाँ पे टेस्ट नाम की फाइल दिख रही है। ये प्रिंट नहीं हुआ है, ये आप फर्दर इन, इन फ्यूचर चाहे तो इसको प्रिंट कर सकते हैं। एक्सटेंशन इसका है पी आर एन। अब अगर इसको प्रिंट करना है तो ये डॉस के टाइम में यूज होता था, डॉस पे जाकर आप इसको प्रिंट कर सकते हैं। तो मैं क्या करने जा रहा हूँ, इसको ई ड्राइव में कॉपी कर, करने जा रहा हूँ।
अब हम ओपन करेंगे डॉस। डॉस ओपन करने के लिए आपको प्रेस करना है window plus R, command type करना है या सी एम डी टाइप करना है, एंटर प्रेस करना है। अभी मैं सी ड्राइव में हूँ। आपको ड्राइव चेंज करने के लिए ड्राइव का नाम लिखिए, ई मैंने लिखा है, ई। अब हम डी I R करते हैं, देखते हैं क्या टेस्ट पी आर एन file है, दिख रहा है जी, ये आपका test P R N file दिख रहा है यहाँ पे। अब डॉस में कमांड था कॉपी, जो एक फाइल को कॉपी करता है। हमको क्या करना है, copy test P R N L P T one, ये डॉस के टाइम का फाइल का नाम है, इसको आपको एंटर कर देना है। तो क्योंकि अभी मेरे सिस्टम में प्रिंटर इंस्टॉल नहीं है या इस ऑप्शन को यूज में ना हो, कुछ सेटिंग की वजह से ये प्रिंट नहीं जा रहा है, लेकिन फ़िलहाल इसका यूज यही है और बहुत रेयर है, इसको आपको यूज नहीं करना है, तो इस, इसलिए ये नहीं भी प्रिंट हो रहा है तो उतना हमको, हमको ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। आते हैं कंट्रोल प्लस पी। अब आते हैं हम पेज रेंज पे। पेज रेंज में आपका यहाँ पे दिख रहा है रेडियो बटन, ऑल सेलेक्ट है। ऑल का मतलब ये हुआ कि जब आपको पूरा प्रिंट करना हो तो आप यहाँ पे ऑल पे प्रिंट कर देंगे तो ये प्रिंट हो जाएगा। करंट पेज का मतलब ये हुआ कि राइट now आप जिस पेज पर हैं, जैसे अभी मैं कहाँ पर हूँ, अभी मैं पेज नंबर वन पे हूँ, तो पेज नंबर वन प्रिंट होगा। तो करंट पेज आप करना चाहते हो करंट पेज कर लें। इसके बाद है सिलेक्शन। सिलेक्शन का क्या मतलब है, इस डॉक्यूमेंट में टोटल नाइन पेज है और हम क्या करना चाह रहे हैं, हम सपोज ये जो पर्टिकुलर सेक्शन है इसको प्रिंट करना चाह रहे हैं, सिर्फ इतने को। तो आप पहले सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद जब आप प्रिंट में जाएंगे, अब देखिए ये ऑप्शन इनेबल है, सिलेक्शन को सेलेक्ट कर लें और प्रिंट कर दें। क्योंकि मेरे कंप्यूटर में प्रिंटर इंस्टॉल नहीं है इसलिए एक्सपीएस में प्रिंट होकर जा रहा है। डेस्कटॉप पे मैंने इसका नाम दे दिया टेस्ट, और डेस्कटॉप पे आके देखते हैं विंडो प्लस डी, और सॉरी वहाँ पे पी आर एन को डिसेलेक्ट करना पड़ेगा ये, और मैंने सिलेक्शन को सेलेक्ट किया, प्रिंट किया, विंडो प्लस डी। टेक्स्ट आप देख लें, computer work through something something, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, तो इस टाइप से आप पर्टिकुलर सिलेक्शन को भी चाहे तो प्रिंट कर सकते हैं। नेक्स्ट है ऑप्शन पेजेस।
आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नाइन पेज है। कभी-कभी किसी स्पेसिफिक केस में ऐसा होता है कि हमको कंटिन्यूअस पेज नहीं प्रिंट करना है। Suppose page number one random order में कुछ भी हो, हो सकता है order, page number one three five कुछ भी। तो मैंने लिखा पेज नंबर वन। अगर आपको एक एक पेज देना है तो आपको कॉमा का यूज करना होगा। यहाँ पे ये दिख रहा है कि अगर आपको एक एक पेज दे देना है तो कॉमा का यूज करना है, अगर रेंज देना है तो हाइपन का यूज करना है। तो मैंने कॉमा थ्री दिया, इसका मतलब हुआ कि page number one, page number three, comma page five to eight. Page number one print होगा, थ्री प्रिंट होगा और फाइव से लेकर एट तक। अगर मैं आपसे पूछूं कि टोटल कितने पेज की रिक्वायरमेंट है तो आपका आंसर क्या होगा? आपको टोटल सिक्स पेजेस की रिक्वायरमेंट है। पेज नंबर वन एक पेज, थ्री एक पेज और five to eight four page, total six page की रिक्वायरमेंट है। तो आप प्रिंट करेंगे तो ये उसी ऑर्डर में प्रिंट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं कॉपीज़ पे। कॉपीज़ पे क्या है, सपोज मान लीजिए ये डॉक्यूमेंट है और आप इसको मोर देन वन पर्सन में डिस्ट्रीब्यूट करना है तो आप यहाँ से कॉपी को सिलेक्ट कर सकते हैं कि कितनी कॉपियाँ इसकी प्रिंट करनी है। ओके, जैसे टेस्ट पे पेपर हुआ, टेस्ट पेपर आपने बनाया है, एग्जाम लेने जा रहे हैं तो जितने भी क्लास में स्टूडेंट है उतनी कॉपी सिलेक्ट करके प्रिंट कर देंगे। एक ऑप्शन और है यहाँ पे चेक बॉक्स कोलेट, ये सेलेक्ट है बाय डिफ़ॉल्ट। ज़्यादातर हमको it means कि कोलेट ऑन है और ज़्यादातर हमको कोलेट को ऑन करके ही काम करना है। कोलेट को समझते हैं क्या है। मैंने अगर हम ऑल करके प्रिंट करते हैं तो टोटल कितने पेज प्रिंट होंगे, नाइन पेज। अगर कोलेट ऑप्शन सेलेक्ट है तो ये प्रिंटिंग क्या होगा, page number one two three four करके नाइन तक प्रिंट होगा। फिर नेक्स्ट सेट, अगर मैंने यहाँ पे थ्री किया है तो, तो total nine into three twenty seven pages आपके प्रिंट होंगे। तो ये एक सीरीज में प्रिंट करता है, like page number one two three two nine एक सेट हो, होगा प्रिंट, फिर next set one two nine and so on. तो अगर आपने कोलेट को अनसेलेक्ट कर दिया, आप पिक्चर में भी देख सकते हैं कि one one two two three three ये ये इंडिकेट कर रहा है आपको तीन सेट चाहिए तो पेज नंबर वन की थ्री कॉपी, पेज नंबर टू की थ्री कॉपी, पेज नंबर थ्री की थ्री कॉपी, ऐसे करके निकालता है। हमको फिर बाद में इसका सेट बनाना होगा, तो कहीं रिक्वायरमेंट होती होगी, ज़रूरत पड़ती होगी। खैर कोलेट बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट ही रहता है। इसके बाद ये है print what, drop down list में हम हम दे, देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें हैं।
ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको कि नॉर्मली वर्ड का यूज़र जानता ही नहीं है। अभी मैं क्या करता हूँ, ये वर्ड के डिफरेंट काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन है कह सकते हैं। फिलहाल मैंने प्रॉपर्टी को सेलेक्ट किया और प्रिंट किया, देखते हैं कि प्रॉपर्टीज़ में क्या चीज़ें होती हैं। और यहाँ से आप देख सकते हैं ये डॉक्यूमेंट से जुड़ी हुई इंफॉर्मेशन है, फाइल का नाम क्या है, पाथ क्या है, समथिंग समथिंग। तो ये कुछ कंट्रोलिंग इंफॉर्मेशन है, सम कुछ स्पेसिफिक केस में इनकी ज़रूरत पड़ती है तो आप उसको कर सकते हैं। हाँ, अब देखिए ये है ऑड इवेंट पेज, इसका क्या यूज है। ज़्यादातर हम लोग जो प्रिंटर यूज करते हैं ज़्यादातर वो क्या करता है, पेज के एक ही ओर प्रिंट करता है ज़्यादातर। और आपको क्या करना है, जैसे ये नाइन पेजेस का है डॉक्यूमेंट, आपको क्या करना है कि इसको पेज में आगे पीछे करके निकालना है। तो क्या क्या करेंगे आप, तो उस केस में या तो आप एक पेज लगाएं, फर्स्ट पेज को प्रिंट कर, प्रिंट करें, थ्री को करें और टर्न ऑफ टर्न कर दे पेज को। अगर आप इसको और इफ़िशियंट वे में करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, पहचानने के लिए मैं क्या करने जा रहा हूँ, पेज के टॉप पे पेज नंबर लगाने जा, जा रहा हूँ। तो इंसर्ट में आके आप पेज नंबर पहचानने के लिए बस मैं पेज नंबर लगाने जा रहा हूँ। इसकी साइज़ को थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ। Okay, page number one, page number two, ऐसे आपको पेज नंबर देख रहे हैं, ठीक। तो मैंने क्या किया, यहाँ से सेलेक्ट किया ऑड और प्रिंट किया, देखते हैं क्या प्रिंट हो रहा है। Page number one, page number three and five. तो ये इसने क्या किया, जितने ऑड नंबर के पेज थे सिर्फ उनको प्रिंट किया। अब अगर आपने ऑड प्रिंट दे दिया है, बाकी का आपको प्रिंट चाहिए, तो ये सारे पेज को जब ये प्रिंट निकल जाता है, आप टर्न करके एक ही बार में पीछे के साइड, बैक साइड निकाल सकते हैं। एक इफिशियंट वे में आपका वर्क हो जाता है। ओके, now जो लास्ट ऑप्शन है पेज पर सीट। पेज पर सीट क्या होता है, सपोज मान लीजिए कि आपके पास कंटेंट ज़्यादा है और पेज कम है, तो उस केस में ये ऑप्शन आपके यूज में आ सकता है। इसमें क्या होता है, जैसे यहाँ पे वन, वन पेज है, मैंने किया यहाँ पे फोर और फोर करके प्रिंट कर रहा हूँ, आप देखिएगा हो क्या रहा है, आपको फिर समझ में आ जाएगा कि पेज पर सीट का यूज क्या है। यानी कि एक ही पेज पे चार पेज को प्रिंट कर दिया है साइज को छोटा करके। हम लोग नॉर्मली जो फोटोकॉपी करवाते हैं तो पैसा कम लगे तो कुछ जगह फ़ोटो स्टेट वाले क्या करते हैं कि एक ही पेज पे दो दो पेज का प्रिंट आउट निकाल लेते हैं। Next and last one, scale to page paper size. Scale to paper size का मतलब ये होता है कि ये अपने आप कंटेंट को जो है एडजस्ट करता है। लेटर है तो लेटर के हिसाब से एडजस्ट कर, कर देगा, लीगल है तो लीगल के हिसाब से, अगर थोड़ा बहुत स्पेस बचता है तो। तो जो आपको ज़्यादातर यूज करना है day day to day work में वो है ऑल करेंट पेजेस। ये चीज़ें आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लें। उसके बाद ये है नंबर ऑफ पेजेस। मोस्टली हमको इन्हीं चीज़ों का यूज करना पड़ता है। अगर आपके पास ऐसा प्रिंटर है जो जो बोथ साइड प्रिंट नहीं कर सकता है और आपको आगे पीछे प्रिंट करना है तो आप वहाँ पे ऑड और इवन का यूज कर सकते हैं। Okay, that's all for printer. I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you for watching.